एक घने जंगल में एक तालाब था, जहाँ एक मेंढक अपनी पत्नी के साथ रहता था। मेंढक की पत्नी गर्भवती थी और कुछ दिनों बाद बच्चों को जन्म देने वाली थी, पर बच्चा होने की खुशी मेंढक और मेंढकी दोनों के चेहरे पर बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रही थी। कुछ दिनों बाद मेंढक की पत्नी के बच्चे हुए, पर बच्चे होने के बाद जिस बात का डर था वही हुआ। मैंने आपको कहा था कि वो नागिन मेरे बच्चों को पैदा होते ही खा जाएगी। अब हम क्या करेंगे? हमारे साथ हमेशा ही ऐसा होता है। हमारे निर्दोष बच्चे वो नागिन निकल जाती है।
मैं समझ नहीं पा रहा हूँ भाग्यवान, हमारे साथ अगर ऐसा होता रहा तो हम अपने परिवार और वंश को आगे कैसे बढ़ाएँगे? मुझे लगता है मुझे अब अपने मित्र चील की मदद लेनी ही होगी। अब वही है जो इस मुसीबत से बचने में हमारी सहायता कर सकता है।
मेंढक अपने मित्र चील से मिलता है और उसे सारी परेशानी बताता है।
चील भाई, अब तुम ही बताओ हम क्या करें? जब भी तुम्हारी भाभी बच्चों को जन्म देती है तो वो दुष्ट नागिन हमारे बच्चों को निगल जाती है। हम कुछ नहीं कर पाते। हम उससे विनती करते रह जाते हैं, पर वो हम पर तरस नहीं खाती। अभी कुछ दिन पहले भी जब तुम्हारी भाभी ने बच्चों को जन्म दिया तो हमने उस नागिन से बच्चों की ज़िंदगी की भीख मांगी, पर उसने हमारी एक नहीं सुनी और वो हमारे बच्चों को खाकर हंसती हुई चली गई। अच्छा तो ये बात है। चिंता मत करो, मेरे मित्र, मुसीबत की इस घड़ी में मैं तुम्हारे साथ हूँ। समय आने पर मैं उस दुष्ट नागिन को सबक ज़रूर सिखाऊँगा।
मेंढक अपने मित्र चील के तसल्ली देने पर वापस तालाब में लौट आता है। कुछ दिनों बाद मेंढक की पत्नी गर्भवती थी। उधर वो नागिन भी गर्भवती थी और कुछ समय बाद अंडे देने वाली थी। सुनिए, कुछ समय बाद हमारे बच्चे होंगे, सब कुछ कितना अच्छा हो जाएगा। फिर हम अपने परिवार के साथ हँसी खुशी रहेंगे। वैसे मैंने देखा है मेंढकी भी बच्चे देने वाली है। हमारे भोजन का तो इंतज़ाम हो ही गया।
हाँ वो तो ठीक है, पर अपना ख्याल रखना, क्योंकि बच्चों के जन्म के बाद हमें उन्हें दुश्मनों से भी बचाना है, क्योंकि मैं कुछ दिनों से चील को यहाँ ऊपर आसपास मंडराते हुए देख रहा हूँ।
हाँ हाँ मैं तो बच्चों का पूरा ख्याल रखूँगी। कुछ समय बाद नागिन अंडे देती है और अंडों से बच्चे निकल आते हैं। नाग नागिन बच्चों के आ जाने से बहुत खुश थे। बच्चे सारा दिन जंगल में घूमते हुए खेलते कूदते रहते थे। नागिन की नज़र तो मेंढकी के बच्चों पर थी। मेंढकी बच्चों को जन्म दे चुकी थी। अब तो बस नागिन को उसके बच्चे चुरा कर खाने थे। बच्चों, तुम यहाँ पर ध्यान से खेलना, मैं कुछ देर में लौट कर आती हूँ। अगर कोई बड़ा पक्षी दिखाई दे तो तुम बिल में छुप जाना।
ठीक है माँ, आप आराम से जाओ, हम सब अपना ख्याल रखेंगे।
नागिन मेंढक के बच्चों को खाने के लिए चली जाती है और इधर बच्चे फिर से खेलने लगते हैं।
देखो, तुम हमारे बच्चों को तो खा लोगी, पर याद रखना, तुम्हारे बच्चे भी नहीं बचेंगे, क्योंकि इस समय तुम्हारे बच्चे मेरे मित्र चील के कब्जे में हैं। वो पल भर में ही तुम्हारे सारे बच्चों को चट कर जाएगा। हो सकता है वो खा भी चुका हो।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। चील मेरे बच्चों को नहीं खा सकता। ये सब जानबूझकर तुम बोल रहे हो ताकि मैं तुम्हारे बच्चों को ना खा सकूँ। हम झूठ नहीं बोल रहे। यकीन ना हो तो एक बार जाकर देख लो, चील तुम्हारे बच्चों को खा चुका होगा। नागिन दौड़ती हुई वापस अपने बिल के पास जाती है, पर उसके बच्चे सचमुच वहाँ नहीं थे। तभी वहाँ चील उड़कर आता है। उसने पंजों में नागिन का एक बच्चा पकड़ा हुआ था।
<laughs> मैंने तुम्हारे सारे बच्चे खा लिए। बहुत स्वादिष्ट थे। बस एक यही रह गया है। कुछ ही देर में यह भी मेरे पेट में चला जाएगा।
नहीं नहीं चील भाई, मेरे एक बच्चे को ज़िंदा रहने दो। तुम सबको तो खा चुके हो। मुझ माँ पर दया करो।
चील भाई, हमारे बच्चे को छोड़ दो। हम माँ बाप पर तरस खाओ। मैं और तुम पर तरस खाऊं? क्या तुमने मेरे मित्र मेंढक और मेंढकी पर तरस खाया था? वो बेचारे भी तो तुम्हारे आगे दया की भीख मांगते रहे, पर ये नागिन उनके सारे बच्चों को खा जाती थी। ऐसे ही मैंने बदला लेने के लिए नागिन के बच्चे खा लिए। मैं तुम्हारे बच्चे को छोड़ दूँगा, पर तुम्हें मुझसे वादा करना होगा कि आज के बाद तुम मेंढकी के बच्चों को नहीं खाओगे और तुम यहाँ से दूर चले जाओगे।
हम वादा करते हैं हम यहाँ से कहीं दूर चले जाएँगे और आज के बाद कभी भी मेंढकी के बच्चों को नहीं खाऊँगी। नागिन देखती है कि उसके सारे बच्चे सुरक्षित हैं। चील ने उसके बच्चों को नहीं खाया था। वो सिर्फ़ सबक सिखाना चाहता था। अपने बच्चों को ज़िंदा देखकर नाग नागिन बहुत खुश होते हैं और चील से किए हुए वादे के मुताबिक वो अपने परिवार को लेकर वहाँ से दूर चले जाते हैं। चील ने मेंढक के साथ अपनी मित्रता को निभाया और उस दिन के बाद मेंढक और मेढकी अपने बच्चों के साथ खुशी खुशी रहने लगे।
कहाँ हो सुनीता? जल्दी करो, फिर मुझे काम पर भी जाना है।
जी आई, बस दो मिनट दीजिए, बस तैयार हो ही गई। पारस एक सरकारी ठेकेदार था। उसकी अपनी एक छोटी कंपनी थी जो ठेके पर सड़कें बनाती थी। सुनीता उसकी पत्नी थी। दोनों खुशी खुशी रहते थे। ये दोनों ही भगवान शिवशंकर के बड़े भक्त थे। पारस और सुनीता के पास सब कुछ था सिवाय एक संतान के। इनकी शादी के पाँच साल पूरे हो चुके थे, लेकिन अब तक इनका जीवन बच्चे की किलकारियों के लिए तरस रहा था।
हाँ तो सुनीता, क्या मांगा शंभू से?
मैं क्यों बताऊँ?
बताने की ज़रूरत नहीं है। मैं जानता हूँ कि तुमने यही मांगा होगा कि तुम्हारी सूनी गोद भर जाए।
नहीं तो अब मैंने तो भगवान से मांगा कि आप ऐसे ही हमेशा तरक्की करते रहे। इतना कहकर सुनीता चुप हो गई। उसकी लड़खड़ाती ज़ुबान को सुनकर पारस को समझ आ गया था कि वो झूठ बोल रही है, लेकिन फिर भी उसने सुनीता से कुछ नहीं कहा और बात को बदल दिया, ताकि इस बारे में सोचकर सुनीता को और दुख ना हो। फिर कुछ दिनों के बाद।
सुनीता सुनीता कहाँ हो?
क्या हो गया जी?
अरे सुनीता, आज मैं बहुत खुश हूँ। लो, सबसे पहले ये गुलाब जामुन खाओ।
अरे बताओ तो सही, हुआ क्या है?
तुम्हें याद है, मैंने तीन महीने पहले एक टेंडर भरा था, वो भरतपुर वाली सड़क का।
हाँ याद है मुझे।
हाँ तो वो पूरी सड़क बनाने का ठेका मुझे मिल गया है।
अरे वाह, सब भगवान की कृपा है।
हाँ सुनीता, ये काम बहुत बड़ा है। सोच रहा हूँ कि इस बार जब उसकी पेमेंट आएगी ना तो अपने सारे मजदूरों को अच्छा बोनस दूँगा।
ये तो बहुत अच्छी बात सोची आपने। अच्छा ये बताओ कि काम कब से शुरू करना है?
बस कल से ही इंजीनियर्स को साथ लेकर जाना है, पहले जंगल में जाकर सर्वे करना है और बस उसके बाद से काम शुरू।
ज, जंगल जंगल जाने पर वहाँ क्यों?
तुम्हें पूरी बात समझाता हूँ। असल में भरतपुर शहर से दूर बसा एक छोटा सा कस्बा है। वहाँ से शहर आने के लिए अभी पूरे 20 किलोमीटर घूम कर आना पड़ता है। लेकिन जिस जंगल के पास भरतपुर बसा हुआ है, अगर उस जंगल के किनारे किनारे सड़क बनाई जाए तो ये दूरी सिर्फ़ 10 किलोमीटर रह जाएगी। तो बस सरकार यही सड़क बनवाना चाहती है और इसी सड़क को बनाने का टेंडर मुझे मिला है।
लेकिन इसके लिए आपको जंगल में काम करना पड़ेगा जी। वहाँ तो जंगली जानवर भी होंगे ना।
हाँ पर तुम चिंता मत करो। काम के दौरान मेरी और मेरे मजदूरों की सुरक्षा के लिए वन विभाग के दो गार्ड्स वहाँ हमेशा मौजूद रहेंगे। चलो, अब जल्दी से मेरी पैकिंग करवा दो। अब कल सुबह ही सर्वे के लिए निकलना है।
पारस दिल का बहुत अच्छा आदमी था। वो नया ठेका मिलने से बहुत खुश था। फिर अगले ही दिन पारस अपने इंजीनियर के साथ उस जंगल में पहुँच गया। उसके साथ वन विभाग का एक गार्ड रामलाल भी था।
क्यों रामलाल जी, यही है वो जंगल? हाँ सर, यही है वो जंगल। तो यहाँ शेर वगैरह भी है क्या? या सिर्फ़ ऐसे ही घना जंगल है? सर, सब कुछ है यहाँ। हाथी, शेर, भेड़िया और और मतलब और क्या है? पुरानी कहानियाँ हैं हुजूर। कुछ लोगों का मानना है कि इस जंगल में एक ichchadhari nagin भी रहती है। अरे वाह, ये तो कमाल है। तो ये बताइए कि उस ichchadhari nagin को कभी किसी ने देखा भी है या फिर ऐसे ही हवा में बातें? अब सुना तो है कि गाँव के दो लोगों पर जब यहाँ जंगली भेड़ियों ने हमला कर दिया था, तब वो आई थी उन दोनों को बचाने। अच्छा पर हमने तो हमेशा सुना है कि नागिन, अब खास तौर से इन ichchadhari नागिनों को हमेशा इंसानों से बदला ही लेना होता है। अब नहीं सर, ऐसा नहीं है। अगर आप उनका नुकसान नहीं करेंगे तो वो आपको नुकसान क्यों पहुंचाएँगे भला? हाँ रामलाल जी, ये बात तो आपने ठीक कही। अब अच्छा रामलाल जी, अब चलते हैं यहाँ से। इंजीनियर बाबू ने सर्वे कर लिया होगा और फिर कल से पेड़ों को काटने का काम भी तो शुरू करना है।
पारस और रामलाल वहाँ से चले गए। अगले दिन सुबह से ही मशीनों से पेड़ों के कटने का काम शुरू हो गया। तभी पारस ने अपने मजदूरों से कहा,
मेरी बात ध्यान से सुनो सभी लोग, जहाँ जहाँ निशान लगा है उससे बाहर एक भी पेड़ नहीं कटना चाहिए, ठीक है? सड़क अपनी जगह है, लेकिन जंगल को ज़्यादा नुकसान नहीं होना चाहिए। और मशीन चलाते हुए इस बात का भी ख्याल रखना कि मशीन के नीचे कोई छोटा जानवर, कोई घरौंदा या किसी जानवर का बिल ना हो, ठीक है? चलो, अब थोड़ा ब्रेक लो, क्योंकि खाना आ गया है। खाने के बाद फिर से काम शुरू करेंगे।
पारस के मन में ये बात चुभ रही थी कि उसे सड़क बनाने के लिए कई पेड़ों को काटना पड़ रहा था, पर सड़क बनाने के लिए ऐसा करना ज़रूरी था।
फिर उसी शाम जब उस दिन का काम खत्म होने ही वाला था, तभी मशीन का ऑपरेटर पारस के पास भागा भागा आया।
सर सर, जल्दी चलिए। क्या हुआ? सर वहाँ एक बहुत बड़ा पेड़ है। जब मैं उसे काटने गया तो देखा कि उस पेड़ के नीचे बहुत घना झाड़ियाँ हैं। उन झाड़ियों को हटाया तो वहाँ पर अंडे मिले हैं। पूरे सात अंडे हैं सर। हैं? किस जानवर के हैं वो अंडे? प, प, पता नहीं सर, वो काफ़ी बड़े अंडे हैं और बहुत चमक भी रहे हैं। अंदाज़ा ही नहीं है कि किस जानवर के अंडे हो सकते हैं। आप चल के देखिए ना सर।
ऑपरेटर की बात सुनकर पारस उस पेड़ की तरफ़ चल दिया। उसने देखा कि वाकई पेड़ के नीचे एक बिल जैसा बना हुआ है, जहाँ सफ़ेद रंग के चमकदार सात अंडे रखे हुए थे। पारस ने फिर तुरंत रामलाल को बुलवाया। उन अंडों को देखकर रामलाल बुरी तरह घबरा गया और घबराते हुए बोला,
सर, हो ना हो ये उसी नागिन मतलब उसी ichchadhari nagin के अंडे हैं, क्योंकि देखने से तो ये किसी नागिन के अंडे ही लग रहे थे, लेकिन ये इतने बड़े हैं तो किसी साधारण नागिन के नहीं हो सकते। और वैसे भी फ़िलहाल हम उसी के इलाके में हैं, जहाँ उस ichchadhari nagin के होने की खबरें हैं।
रामलाल इससे ज़्यादा कुछ कह पाता तभी पीछे झाड़ियाँ हिलने की आवाज़ आई तो सभी लोग डर के मारे कांपने लगे। रामलाल खतरा भांपते ही वहाँ से सबसे पहले भागा। उसे भागता देखकर सारे लोग कस्बे की तरफ़ भागने लगे। पारस उन्हें रुकने के लिए कहता रहा, लेकिन कोई नहीं रुका। अब पारस वहाँ बिल्कुल अकेला खड़ा था। तभी अचानक उसे सामने से दो भेड़िए उसी की तरफ़ आते दिखाई दिए। वो दोनों बहुत ही खतरनाक दिख रहे थे और उन्हें देखकर पारस भी घबरा गया। लेकिन उन भेड़ियों का ध्यान पारस पर नहीं, बल्कि उन अंडों की तरफ़ था, जो पारस से कुछ ही दूर थे।
भेड़िए तो अंडे नहीं देते, इसका मतलब ये भेड़िए इन अंडों को खाने आए हैं। अब नहीं, ये अंडे किसी के भी हों, मगर हैं तो इनके अंदर भी किसी का बच्चा ही ना, मुझे इनकी रक्षा करनी होगी।
पारस ने फ़ौरन ज़मीन पर पड़ा डंडा हाथ में लिया और जाकर भेड़ियों से भिड़ गया। पारस उन दोनों भेड़ियों से भिड़ नहीं पा रहा था। वो दोनों पारस पर भारी पड़ रहे थे। पारस को लगने लगा कि आज अंडों से पहले भेड़िए उसे ही मार डालेंगे। लेकिन तभी अचानक वो भेड़िए पारस से दूर जाने लगे। पारस के पीछे से किसी के फुपकारने की आवाज़ आ रही थी। पारस जैसे ही पलटा तो उसे अपनी आँखों पर विश्वास नहीं हुआ। वहाँ एक विशाल नागिन खड़ी हुई थी। वो नागिन इच्छाधारी थी मतलब कि आधी इंसान और आधी नागिन के रूप में, जिसकी आँखें गुस्से में लाल थी। वो फ़ौरन आगे बढ़ी और उसने एक भेड़िए को उठाकर इतनी ज़ोर से पटका कि दूसरा भेड़िया ये सब देखते ही भाग खड़ा हुआ और पहले वाला भी लंगड़ा कर वहाँ से चलता बना। पारस अब सुरक्षित था, लेकिन अपने सामने इतनी बड़ी और वो भी एक ichchadhari nagin को देखकर पारस की हालत खराब थी।
मुझे छोड़ दो प्लीज़, मैं मैं तो मैं तो बस
तुम क्या कर रहे थे मैं अच्छे से जानती हूँ। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। आज तुम न होते तो वो भेड़िए मेरे अंडों तक पहुँच ही जाते।
आप तो बोल रही हो। ओ हाँ मतलब आप तो बोल भी सकती हो। आप चिंता मत करो, आपके अंडों को कोई कुछ नहीं करेगा। मैं मैं अपने सारे लोगों को लेकर यहाँ से चला जाऊँगा।
नहीं, तुम अपना काम करते रहो। तुम नहीं, बल्कि मैं अपने अंडे लेकर यहाँ से चली जाऊँगी। वैसे भी अब ये जगह मेरे अंडों के लिए सुरक्षित नहीं, लेकिन जाने से पहले मैं आपको एक भेंट देना चाहती हूँ। आप एक काम करिए, इनमें से एक अंडा आप ले जाइए, मेरी तरफ़ से भेंट समझकर।
अब नहीं, मैं नहीं ले सकता। वैसे भी मैं क्या करूँगा इस अंडे का? अब, मुझे सांप पालने का कोई खास शौक है भी नहीं वैसे। <laughs>
ये मेरी भेंट है आपको तो आपको इसे लेना तो होगा ही। आप चिंता मत कीजिए, ये कोई साधारण अंडे नहीं है, बल्कि एक ichchadhari nagin के जादुई अंडे हैं। इनमें से एक अंडा अपने घर ले जाओ और अपनी पत्नी के साथ उसे भगवान शिव के चरणों में रख देना। फिर जो भी मन्नत मांगोगे, वो पूरी होगी। इतना कहते ही नागिन ने अपना एक अंडा उठाकर पारस की तरफ़ बढ़ा दिया। नागिन की बात मानने के सिवाय पारस के पास अब कोई चारा नहीं था। इसके बाद वो ichchadhari nagin अपने बाकी अंडों को लेकर वहाँ से चली गई। फिर पारस ने ठीक वैसा ही किया जैसा उस ichchadhari nagin ने उसे करने को कहा था। सुनीता और पारस ने उस अंडे को भगवान शिव के चरणों में रखा और हाथ जोड़कर वही मुराद मांगने लगे, जो हर रोज मांगते थे, अपने लिए एक संतान। फिर अगले ही पल अचानक कुछ टूटने की आवाज़ आई और पारस और सुनीता ने अपनी आँखें खोली। वो जादुई अंडा पहले से काफ़ी बड़ा हो चुका था और उसमें दरार भी पड़ चुकी थी। फिर जैसे ही वो अंडा फूटा तो उसके अंदर से एक बड़ी ही प्यारी सी बच्ची के रोने की आवाज़ सुनाई देने लगी। पारस और सुनीता की खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं था, क्योंकि वो दोनों अब ना तो बेऔलाद थे और ना ही दुखी।